राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि खरमास का आरंभ होने जा रहा है। यह कब होगा, समाप्त खरमास कब होगा और खरमास के महीने में सारे शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। खरमास का आरंभ हो रहा है 16 दिसंबर 2023 दिन शनिवार को। इस दिन सूर्य भगवान धनु राशि में प्रवेश कर रहे हैं। जो सूर्य ग्रह होते हैं यह हर महीने एक राशि में प्रवेश करते हैं और एक ही राशि में एक महीने तक या सवा महीने तक रहते हैं। कुछ राशि ऐसे होते हैं जिनमें प्रवेश करने पर खरमास लग जाता है, जिसमें कि एक राशि है धनु। धनु राशि में प्रवेश करने पर खरमास का आरंभ हो जाता है, जिसके बाद में सारे शुभ कार्य, शादी विवाह, मुंडन, छेदन जो भी कार्य होते हैं, यह सारे शुभ कार्य, शुभ उत्सव का बीच में रुकावट हो जाता है, नहीं होता है। खरमास में ये सब नहीं किया जाता है। खरमास की समाप्ति होगी जब मकर राशि में सूर्य भगवान आएंगे, तब खरमास का समाप्ति हो जाएगा। यह आएगा सूर्य जब मकर राशि में आ जाएंगे तब मकर संक्रांति के नाम से जाना जाएगा उस दिन को, जो कि संक्रांति का पुण्य काल का दिन कहा जाता है। वह दिन रहेगा 14 जनवरी 2024 दिन रविवार को। इस दिन से खरमास की समाप्ति हो जाएगी और फिर से विवाह उत्सव और जो भी उत्सव होते हैं सारे उत्सव मनाने शुरू हो जाएंगे। इस प्रकार से मैंने आप लोगों को संक्रांति की जानकारी दी है और साथ में खरमास की जानकारी दी है। आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन अवश्य ही दबा दीजिएगा। कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि लाइक करने में आपका कोई नुकसान नहीं है और यह जानकारी आगे लोगों को तक पहुंचती है, इसलिए कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।